नमस्ते, स्वागत है आपका हमारे चैनल Bright future में। आज है 20 फरवरी। आज हम करने जा रहे हैं सप्ताह तेईस का Conve quiz, जो कि गणित विषय से संबंधित है कक्षा आठ के लिए। इसमें कुल आठ प्रश्न पूछे जाएँगे। बढ़ते हैं पहले प्रश्न की ओर। आकृति ए छप्पन सेमी की परिधि के कागज का एक वर्ग है, इसे आधा मोड़ा जाता है। नई आकृति बी का क्षेत्रफल क्या है? तो इसका सही उत्तर है नंबर एक अट्ठानवे वर्ग सेमी। अगला प्रश्न है, इला ने बयालीस सेमी लंबाई की प्रत्येक भुजा के एक कैनवास पर एक पेंटिंग बनाई। उसके द्वारा बनाई गई पेंटिंग के कुल क्षेत्र का ज्ञात कीजिए। इसका सही उत्तर है नंबर तीन, एक हज़ार सात सौ चौंसठ वर्ग सेमी। नेक्स्ट क्वेश्चन, एंडी ने एक कंप्यूटर खरीदा। कंप्यूटर के आधार की लंबाई बावन सेमी है और चौड़ाई चौंतीस सेमी है। कंप्यूटर के आधार का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो इसका सही उत्तर है नंबर दो, एक हज़ार सात सौ अड़सठ सेमी स्क्वायर। अगला क्वेश्चन है, तुलसी के पास 180 वर्ग मीटर क्षेत्रफल वाला आयताकार भूखंड है। भूखंड की लंबाई 15 मीटर है। भूखंड की चौड़ाई कितनी होगी? इसका सही उत्तर है नंबर एक, बारह मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक समांतर चतुर्भुज के आधार एवं उनके संगत ऊंचाई क्रमशः नौ सेमी और चार सेमी है। समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल वर्ग सेमी में क्या है? इसका सही उत्तर है नंबर चार, छत्तीस वर्ग सेमी। अगला क्वेश्चन, चित्र में दिए गए समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल कितना है? तो इसका सही उत्तर है नंबर एक, इक्कीस पॉइंट साठ वर्ग सेमी। अगला प्रश्न है, यदि किसी समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल 48.6 सेमी स्क्वायर है और उसका आधार 2.4 सेमी है तो उसकी संगत ऊंचाई क्या होगी? इसका सही उत्तर है नंबर तीन, बीस पॉइंट पच्चीस सेमी। अगला क्वेश्चन है, यदि दिया गया हो कि किसी समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल छप्पन पॉइंट पचपन सेमी स्क्वायर है तो एक्स वाई का मान क्या होगा? तो इसका सही उत्तर है नंबर एक, चौदह पॉइंट पाँच सेमी। आप देख सकते हैं हमने आठ में से आठ सवालों के सही उत्तर दिए हैं। इसके नीचे इसकी आंसर की देख लीजिए। कक्षा आठ के लिए मैथ के बाद में संस्कृत विषय का भी क्विज आएगा, जिसको मैं एक दूसरे वीडियो में अपलोड करूंगी। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।